आदाब, मैं हूं अरीबा खान और आप देख रहे हैं मैं मीडिया का सीमांचल बुलेटिन। पंचायत चुनाव के दसवें चरण के परिणामों की घोषणा शुक्रवार को कर दी गई। किशनगंज के कोचाधामन जिला परिषद क्षेत्र संख्या 10 से 28 वर्षीय मोहम्मद नासिक नादिर ने दो हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे वोटों से निवर्तमान जिला परिषद अध्यक्ष फरहत फातिमा को चुनाव में हरा दिया। राजद जिला अध्यक्ष सरवर आलम की पत्नी फरहत फातिमा इस बार भी जिला परिषद चेयरमैन की मुख्य दावेदार मानी जा रही थी। वहीं जिला परिषद क्षेत्र संख्या आठ से रोजी बेगम और नौ से शाहजहां बेगम ने जीत हासिल की है। उधर कोचाधामन प्रखंड से तेघरिया पंचायत से मरहूम राजद नेता इंतखाब बबलू की पत्नी सीमा इंतखाब ने मुखिया पद पर जीत हासिल की है। बिशनपुर पंचायत से कांग्रेस जिला अध्यक्ष पिंटू कुमार चौधरी विजयी हुए हैं। कोचाधामन से एआईएमआईएम विधायक इजहार असफी की बहू सुहाना असफी काठामाठा पंचायत से मुखिया चुनाव हार गई हैं। उन्हें जमीमा खातून ने उनचास वोटों से मात दी है। कोचाधामन प्रखंड के अन्य पंचायतों से जीतने वाले मुखिया उम्मीदवार इस प्रकार हैं। कुट्टी से जूही बेगम, कमलपुर से अबू सलमान, कैरीबीरपुर से रेशमा प्रवीण, कोचाधामन से अब्दुल सलाम, गौरगांव से शाहीन आरा, डेरामाड़ी से मोहम्मद शाहबाज आलम, नजरपुर से संध्या देवी, पुरंदाहा से रनिया देवी, पाटकोई कला से मोहम्मद आज़ाद, बुआलदाह से अनुपसर, बगलबाड़ी से सबिस्ता बेगम, बड़ी जान से कौसरी बेगम, बलिया से महजमाल आरा, भगाल से रबिया खातून, मजकुड़ी से राजेंद्र प्रसाद यादव, मजगामा से नसीम अंसारी, मोधो से कुलसुमारा, सुंदरबाड़ी से तनवीर आलम, सोंथा से रोशनारा, हल्दीखोड़ा से मोहम्मद सबा अनवर और हिम्मतनगर से पुष्पा देवी। किशनगंज के कोचाधामन प्रखंड की पाटकोई कला पंचायत में मतदाताओं ने शुक्रवार को वोट का बहिष्कार किया। आठ दिसंबर को ग्राम पंचायत के अन्य पदों की तरह पंचायत समिति पद के लिए चुनाव होना था, लेकिन तकनीकी कारणों से जिला प्रशासन ने इस पद को रद्द कर दिया था। पाटकोई पंचायत भवन में पंचायत समिति पद के लिए पुनः मतदान होना था, लेकिन ग्रामीणों ने वोटिंग का बहिष्कार कर दिया। वोटिंग का समय सुबह सात बजे से शाम पाँच बजे तक रखा गया था, लेकिन शाम पाँच बजे तक एक भी मत नहीं पड़ा था। ग्रामीणों का कहना है कि जिला पंचायती राज विभाग द्वारा परिसीमन में वार्ड संख्या आठ को पंचायत समिति क्षेत्र संख्या इक्कीस से बदलकर बाईस में डाल दिया गया है, जिस वजह से आठ दिसंबर को हुए मतदान को रद्द कर शुक्रवार को पुनः मतदान करवाया जा रहा था, जिसका विरोध ग्रामीण कर रहे हैं। मतदान केंद्र में ड्यूटी पर तैनात पीठासीन पदाधिकारी और जोनल मजिस्ट्रेट ने वोट बहिष्कार की पुष्टि कर कहा कि सुबह से ही मतदान केंद्र खाली पड़ा हुआ है, एक भी मतदाता ने अपने मत अधिकार का प्रयोग नहीं किया है, जिसकी सूचना वरीय पदाधिकारियों को दी गई है।
पहली बार हमने दो प्रत्याशी के लिए वार्ड नंबर आठ पर हमने इलेक्शन कर लिया, हमने अपना मतदान कर दिया। उसके बाद बाद में मुझे पता चला कि दोबारा इलेक्शन वहाँ गलती हो गई है, दोबारा इलेक्शन होगा। तो हम इस गलती ये थी कि वहाँ पर बताया गया हमें कि आप छः वार्ड नंबर आठ क्षेत्र संख्या इक्कीस से कट करके क्षेत्र संख्या बाईस में चला गया है। तो हमने तो उस दिन दो कैंडिडेट को हमने अपना वोटिंग कर दिया। हम वो वही लोग चुनाव प्रचार कर रहे थे, हम उन्हीं लोगों को जानते हैं। क्षेत्र संख्या बाईस में चार कैंडिडेट हैं जिससे हमारा कोई वार्तालाप नहीं हुआ, कभी मेल मिलाप भी नहीं हुआ। तो क्या हुआ, जब हम इस मुद्दे को लेकर के एस डी एम साहब के पास गए तो उसने मुझे नोटिफिकेशन दिया। नोटिफिकेशन में देखे कि सही बात है कि दो हज़ार पंद्रह में ये हमारी वार्ड जो वार्ड नंबर आठ है कट करके क्षेत्र संख्या बाईस में जा चुकी है। तो मेरा सवाल डायरेक्ट वहाँ से था, विभाग से था कि ठीक है सर, अगर दो हज़ार पंद्रह में ये चीज़ चेंज हुआ तो दो हज़ार सोलह में जब इलेक्शन हुआ तो दो हज़ार सोलह में इलेक्शन होने के दौरान तो हमारे वोटों की गिनती क्षेत्र संख्या बाईस में होनी थी, लेकिन उस टाइम में हमारे वार्ड के वोटों की गिनती क्षेत्र संख्या इक्कीस में की गई। तो हम इसी वजह से हम हमको ये खबर ही नहीं रही। और क्या मैंने कहा कि दो हज़ार सोलह में हमारी अगर वोटों की गिनती दो हज़ार, ये सॉरी, क्षेत्र संख्या इक्कीस में हुई है तो इस बार भी होगी, इस बार भी होगी। तो जिस वजह से हमने दो दिन पहले मतदान कर दिया, लेकिन अब जब अचानक से पता चला कि आप कट गए हैं तो हमारी वोटों की कोई वैल्यू नहीं रही सर। अब अगर हम दोबारा आज वोट भी करते हैं तो कोई वजह नहीं बनती है। हमारे जो दो कैंडिडेट थे उनको कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है। इसलिए हम सभी मिलकर के यहाँ से आज जो री इलेक्शन था उसका हम लोगों ने अपने मतों का बहिष्कार किया है।
अररिया के जोकीहाट जिला परिषद क्षेत्र संख्या 24 से मोहम्मद परवेज मुशर्रफ, 28 से वाजुद्दीन, 29 से फातिमा और 30 से अंजुम परवेज ने जीत हासिल की है। वहीं जोकीहाट के विभिन्न पंचायतों से मुखिया पद पर जीतने वाले उम्मीदवार हैं केसर्रा से उमेश पासवान, कुरसेल से अफसाना खातून, काकन से सबीहा खातून, गैरकी मसूरिया से शाहजहां, गिरदा से उम्मेहानी, चकई से अंजुम आरा, चैनपुर मसूरिया से शाजिया परवीन, चिरहा से हुसैन आरा, चिल्हनिया से बीबी शाकिरीन, चौकता से सफ़ीदा, डुब्बा से मोइनुद्दीन, तारण से साहिद, दबड़ा से रविंद्र प्रसाद मंडल, पछियारी पिपरा से मुजाहिद आलम, पथरावाड़ी से बीबी नुसरत जहां दो, प्रसादपुर से एहतशाम, बगडहरा से कुलसुम, बागनगर से अजय कुमार मंडल, बारह इस्तमरार से साजिद आलम, भगवानपुर से अफसर आलम, भुनाम जगामा से मोहम्मद शाहिद अख्तर, भसिया से सबाना परवीन, माटियारी से कमरुज़मा, महलगांव से संजय यादव, सिमरिया से गजाला परवीन और हरदार से बीबी हिना नाज। अररिया जिले के लिए अंतिम चरण में जोकीहाट प्रखंड में हुए पंचायत चुनाव के बाद शुक्रवार को मतगणना को लेकर जिला मुख्यालय में सुबह पाँच बजे से ही समर्थकों की भीड़ उमड़ने लगी थी। मार्केटिंग यार्ड में बनी मतगणना केंद्र के बाहर उमड़ी लोगों की भीड़ नियंत्रित करने में पुलिस के पसीने छूट गए। हालांकि भीड़ नियंत्रित करने के लिए पुलिस को कई बार हल्का बल प्रयोग भी करना पड़ा। मतगणना को लेकर दिन भर यातायात व्यवस्था का हाल बेहाल रहा।
सुबह से देर शाम तक लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। प्रशासन ट्रैफिक व्यवस्था का संचालन करने में विफल नजर आया। खासकर जीरो माइल से लेकर चांदनी चौक से बस स्टैंड और एडीबी चौक तक जाम लगा रहा। गाड़ियां सड़कों पर रेंगती दिखी। देर शाम तक पुलिस भीड़ को काबू करने के लिए मशक्कत करती नजर आई। पूर्णिया के बैसा जिला परिषद क्षेत्र संख्या इकतीस से मोहम्मद असरारुल हक और बत्तीस से बीबी सहाबी ने जीत हासिल की है। बैसा प्रखंड के विभिन्न पंचायतों से जीतने वाले मुखिया उम्मीदवार इस प्रकार हैं। असियानी से अकीला खातून, कंजिया से समरेंद्र घोष, कनफलिया से शीमा ताज, खपड़ा से तरन्नुम, चंदेल से मोहम्मद ज़की अनवर, चंदवार से सकीना खातून, धूसमल से सिकंदर आलम, नंदनिया से शाजिया तबस्सुम, बलुआ गोस्तरा से जहांगीर, मुंगरा पियाजी से डोली बसाक, मझोक से कमरुन्निसा, मालोपाड़ा से नूरजहां, रायबर से नूरजहां, रोटा रफत जहां, शीशाबाड़ी से जफर इकबाल और सिरसी से मोहम्मद हसनैन। कटिहार के बारसोई प्रखंड में भी शुक्रवार को पंचायत चुनाव परिणामों की घोषणा कर दी गई। बारसोई जिला परिषद क्षेत्र संख्या तेईस से कुदरतुन्निसा, चौबीस से मोहम्मद अबू हसन अंसारी, पच्चीस से तबस्सुम परवीन और छब्बीस से मोहम्मद गुलजार ने जीत हासिल की है। बारसोई प्रखंड के विभिन्न पंचायतों से जीतने वाले मुखिया उम्मीदवार इस प्रकार हैं। आबादपुर से शहनाज अजीजी, इमादपुर से मोहम्मद मुअज्जम हुसैन, एकशल्ला से राधाकांत घोष, कदमगाछी से मुखलेश खातून, कंदेल पटोला से सुभाष चौधरी, कमरोल से रानी खातून, कर्णपुर से लासो देवी, चांदपाड़ा से दुलाली खातून, चापाखोर से हुस्न बेगम, चौंदी से राजू दत्त, धर्मपुर से मोहम्मद रकीब आलम, नलसर से महमूदा खातून, बलतर से गुफराना परवीन, बेलवा से सलमा खातून, बेलवा डांगी से असहाब आलम, बसलगांव से लीला कुमारी, बासगांव से तबस्सुमारा, बिघोरहाट से सादत नाज, भवानीपुर से सहानु खातून, महेशपुर से अयूब अली, लगुआ से काजी नजरुल इस्लाम, लगुआ दासग्राम से राहिला खातून, लहगरिया से गोपाल रविदास, शिकारपुर से मोहम्मद हाजिक हसन अंसारी, सुधानी से सांदा फारूकी, हरना रोई से मोहम्मद बिलाल कादरी। बुलेटिन की तैयारी तक शिवनंदपुर पंचायत के मुखिया का रिजल्ट आधिकारिक वेबसाइट पर नहीं आया था। कटिहार के मनिहारी थाना क्षेत्र के हरला जूड़ी गांव में ट्रैक्टर की चपेट में आने से एक बाइक सवार 55 वर्षीय व्यक्ति की मौत हो गई। दुर्घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंची और शव का पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल गुरुवार को भेज दिया। इस दुर्घटना को अंजाम देने के बाद चालक ट्रैक्टर लेकर भाग गया। मृतक का नाम अब्दुल कय्यूम था और वह महियारपुर का रहने वाले थे। उसके परिजनों ने बताया कि वे पुत्री को नकटी घाट स्थित ससुराल से लेने के लिए गए हुए थे। शाम चार बजे बाइक पर पिता और पुत्री घर लौट रहे थे। इसी दौरान ट्रैक्टर की चपेट में आने से उनकी मौत हो गई। अररिया शहर के आवासीय होटलों में इन दिनों जिस्म फरोशी का धंधा जोरों से चल रहा है। गुरुवार को बस स्टैंड स्थित होटल शिवलोक में चल रहे सेक्स रैकेट का पुलिस ने भांडाफोड़ करते हुए दो महिलाओं सहित होटल संचालक और एक युवक को गिरफ्तार कर लिया।
पुलिस के पहुंचने पर एक महिला होटल से भागने में कामयाब रही। मुख्यालय डीएसपी सुबोध कुमार की अगुवाई में नगर थाना व महिला थाना पुलिस ने संयुक्त रूप से कार्रवाई की है। डीएसपी ने बताया कि पुलिस को सूचना मिली थी कि बस स्टैंड के पास होटलों में देह व्यापार का धंधा चल रहा है। इसको लेकर पहले भी बस स्टैंड स्थित कई आवासीय होटलों में छापेमारी की गई थी, लेकिन उस समय पुलिस के पहुंचने से पहले ही देह व्यापार में शामिल महिलाएं व पुरुष भागने में सफल रहे थे। इसके बाद से पुलिस इन होटलों पर लगातार नजर बनाए हुए थी। गुरुवार को सूचना मिली कि बस स्टैंड के पास शिवलोक होटल में देह व्यापार का धंधा चल रहा है। इसके बाद नगर थाना अध्यक्ष आदित्य कुमार, महिला थाना पुलिस व महिला पुलिसकर्मियों ने छापेमारी की। टाउन डीएसपी ने बताया कि होटल के कमरे से एक युवक को महिला के साथ आपत्तिजनक स्थिति में पकड़ा गया। पुलिस के पहुंचने पर होटल से तीन महिलाएं भागने लगीं, जिसमें दो महिलाओं को खदेड़कर दबोच लिया गया। डीएसपी ने बताया कि पकड़ी गई महिलाओं में एक रानीगंज हांसा और दूसरी सिमराहा की रहने वाली है। बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन शुक्रवार को किशनगंज भाजपा कार्यालय में आयोजित तीन दिवसीय जिला कार्यकर्ता प्रशिक्षण वर्ग कार्यक्रम का उद्घाटन करने पहुंचे। कार्यक्रम के उद्घाटन से पहले शाहनवाज हुसैन ने हेलीकॉप्टर क्रैश में शहीद हुए सीडीएस जनरल बिपिन रावत को श्रद्धांजलि दी। भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन ने बिहार में शराबबंदी को लेकर कहा कि बिहार में सख्ती से शराबबंदी लागू है, जो नहीं पिएगा वो नहीं मरेगा।
जहरीली शराबबंदी सख्ती से लागू है, जो नहीं पिएगा वो नहीं मरेगा। जब ये चीज इतनी खराब है तो पीना ही नहीं है किसी को।
जीतन राम मांझी जी का कहना है जो भाई शराब बुरा नहीं है।
पता नहीं आपको कहा होगा, हमने तो कब बात हुई आपकी?
कल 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 की कल का बयान है जीतन
कल कल का बयान है सर, बयान है।
अच्छा ये आए थे किशनगंज,
राम मांझी का, पटना से बयान दिए वो।
नहीं, कल का बयान है पटना में
अच्छा पटना से, वो तो हम आज
हाँ
उनका
अखबार नहीं देखे।
शराब शराब बुरा नहीं है, शराब पीना चाहिए।
नहीं, मेरे बड़े नेता हैं, उनका बयान बिना पढ़े हुए कैसे टिप्पणी की जा सकती है?
नीतीश जी।
भाजपा के बिहार प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने किशनगंज में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा है कि यूपी विधानसभा चुनाव में तीन चौथाई बहुमत से भाजपा पुनः जीतकर सरकार बनाएगी। संजय जायसवाल ने जातीय जनगणना के सवाल पर कहा कि केंद्र सरकार का मानना है कि 2020 में जातीय जनगणना को लेकर पूरी प्रक्रिया हो चुकी है, इस समय इसे हम बदल नहीं सकते। अब बिहार में पोर्टल के माध्यम से होगी जमीन की निगहबानी, एक ही जमीन पर कई लोग नहीं उठा पाएंगे लोन। उक्त बातें बिहार सरकार के भूमि सुधार और राजस्व मंत्री राम सूरत राय ने पूर्णिया में भाजपा के तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर में कही हैं। उन्होंने कहा कि एक ही जमीन पर कई लोग लोन उठा लेते थे, जिसे रोकने के लिए पोर्टल कारगर कदम होगा। पोर्टल दो तीन दिनों में चालू हो जाएगा। मंत्री ने तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर के बारे में कहा कि इस शिविर का मुख्य उद्देश्य नए कार्यकर्ताओं को देश में चल रहे विकास के बारे में बताना है। उन्होंने कहा कि तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर से जो लोग प्रशिक्षण प्राप्त कर जाएंगे वे मंडल स्तर पर लोगों को प्रशिक्षित करेंगे।
कटिहार में बिहार सरकार के गन्ना और विधि मंत्री प्रमोद कुमार ने भारतीय जनता पार्टी के तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन किया। जिला भाजपा कार्यालय सिरसा में जिला अध्यक्ष लखी प्रसाद महतो, प्राणपुर विधायक निशा सिंह, कोढ़ा विधायक कविता पासवान के साथ मिलकर इस प्रशिक्षण शिविर का विधिवत उद्घाटन किया गया। आज के लिए इतना ही। सीमांचल की बड़ी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट main media डॉट इन पर भी जा सकते हैं। आज आपके बीच इन खबरों को लाने वाले हमारे साथी हैं महराज खान, सैयद शादाब, तहसीन अली और रविंद्र यादव।